लो फ्रेंड, क्या आपको भी शाम को कुछ चटपटा खाने का मन करता है? तो चलिए आज बनाते हैं एक बहुत ही टेस्टी इवनिंग स्नैक्स रेसिपी जिसको हम ब्रेड से बना रहे हैं। तो जिसके लिए ले लिए हम एक शिमला मिर्च। आपके पास जो भी शिमला मिर्च हो, मेरे पास लाल और पीली थी तो हमने उसे यूज किया है। बस इसको हम स्क्वायर पीस में छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, बिल्कुल ऐसे। ये बहुत ही टेस्टी क्रंची बनकर तैयार होता है। तो वीडियो को आप पूरा देखें और इसको एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगा। और फ्रेंड, आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब आज ज़रूर करके जाएं। तो बस इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में ऐसे कट कर लेंगे और प्याज को भी कट करके इसकी स्लाइस जो है वो अलग कर देते हैं, बिल्कुल ऐसे। अगर आपके पास लाल वाली शिमला मिर्च हो तो उसे भी आप यूज कर सकते हैं। मेरे पास ये दोनों थी, इसको यूज किए हैं। अब ले लेंगे हम ब्रेड, एक स्लाइस को लेंगे और इसको पतला बेल लेंगे। आप हल्के हल्के हाथों से इसको प्रेस करेंगे और ब्रेड ताज़ी हो तो ये बहुत अच्छे से बन जाती है। बस दो ब्रेड को लेंगे और एक कटोरी या कुछ भी आपके पास ग्लास जो भी हो उससे आप इसको कट कर लें, बिल्कुल ऐसे। देखिए ऐसे बनकर ये तैयार हो जाएगा। इसी तरह हम सारा कट कर लेते हैं। इसको प्रेस करेंगे हल्के हाथों से, बस ये बिल्कुल कट कर ऐसे तैयार हो जाएगा। अब इसका हम बना लेते हैं ब्रेड क्रम्स। तो जिसको मिक्सर जार में डालकर बस इसको एक दो बार चलाएंगे और ये हमारा ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार है।
ये ब्रेड क्रम्स आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब आपको ज़रूरत हो आप इसमें से निकालें और इसको यूज कर सकते हैं। बस इसको एक पैन लें और उसमें थोड़ी देर ड्राई रोस्ट कर लें, तो जिससे ये हल्का कड़ा हो जाएगा और इसको फिर आप स्टोर करके रख सकते हैं। अब हम ले लिए हैं तीन चम्मच मैदा, उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और पानी डालकर एक स्लरी तैयार कर लेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा पानी पहले डालेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। बस अब ये स्लरी बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम लेंगे एक पैन। जब ये गर्म हो जाए, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। अब हम इसकी स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए डालेंगे एक हरी मिर्च दो टुकड़ों में करके, और जो प्याज शिमला मिर्च कट करके रखे थे उसको इसमें डालेंगे और बस हल्का सा चलाएंगे ताकि इसकी जो क्रंचीपन है वो बरकरार रहे। तो बस हल्का सा इसको चलाएंगे। बस इसको इतना चलाएं कि ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए बस। अब हम जो पनीर कट करके रखे थे उसको इसमें डाल देंगे। और ये लिए हैं हम चिली मसाला मिक्स, उसको पानी में घोल कर और उसको इसमें डाल देंगे। बस इसको हम अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें ऊपर से डालेंगे हरी प्याज। बस ये बनकर तैयार है। इसको थोड़ा सा और पकाएं ताकि ये बिल्कुल ठीक हो जाए। अब हम जो ये ब्रेड कट करके रखे थे उसको लेंगे और स्लरी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। अब हम लेंगे ब्रेड के टुकड़ों को और आप ये दो दो मिक्स करके डालें, बिल्कुल भी एक में चिपक जाएंगे। और बस इसको आप इसमें कोट करेंगे अच्छे से, इसको अच्छे से कोट करें और सारे ऐसे करके रख लेंगे।
बस ब्रेड क्रम्स को हम अच्छे से इस पर लगा दिए हैं। सारा इसमें ऐसे डिप करेंगे, बस हल्का सा आप डिप करें। उसके बाद इसको डायरेक्ट इसमें डालकर और आप इसको तल लें। बस आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद ये बैलून की तरफ बिल्कुल फूली फूली बनकर तैयार हो जाएगी। इसको बहुत ना पकाएं, बस हल्का सा ब्राउन होने दें ताकि इसमें थोड़ा क्रंचीपन आ जाए। जैसे पूड़ियाँ बनाते हैं बिल्कुल ये उसी तरह फूल कर तैयार हो जाएगी। ये देखिए, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो इसको आप एक बार ज़रूर बना कर देखें। ये बिल्कुल देखिए कैसे फूल रहे हैं। लेकिन इसमें आप ध्यान रखें ज़रूर कि ये इसको डबल ही कट करें और ये अच्छे से चिपक जाएं ताकि ये बाद में निकले नहीं। सारा हम तल के ले लिए हैं। इसको बीच से करेंगे कट। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा टोमेटो केचप। और ये जो बना के रखे थे चिली पनीर मसाला मिक्स, उसको इसमें डालेंगे और डालेंगे थोड़ा सा चीज़। बस ये खाने के लिए बनकर तैयार है। अब हम एक बनाएंगे दूसरी तरह, जिस पे लगाएंगे थोड़ा सा टोमेटो केचप। ये बर्गर से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस पे डालेंगे थोड़ा सा सा चीज़ और ये जो मिक्सर बना के रखे थे उसको इस पे डालेंगे। फिर थोड़ा सा चीज़ डालेंगे और बस दूसरे से इसको हम इसे प्रेस कर कर अब इसको कट कर देंगे। अब आप इसके आगे बर्गर खाना भूल जाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इसको ज़रूर बना के देखें दोनों तरीके से, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा।
ये देखिए, इसी तरह हम दूसरा भी बना लेंगे। बस इसमें चीज़ डाले हैं और जो मिक्सर बना के रखे थे उसको डालेंगे और डालेंगे थोड़ा सा चीज़, ये पनीर और थोड़ी सी चीज़। बस ये बनकर तैयार है। तो खाइए पिए और एंजॉय करिए। तो ओके फ्रेंड, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को आप सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाएं।